डियर स्टूडेंट, जैसा कि हमने पुरानी क्लासेस में लगभग हर टाइप का Numerical प्रॉब्लम देख लिया है जो कि Viscous damping जब हम यूज कर रहे हैं उसके केस में पूछा जाता है। Numerical भी अपने आप में एक कंसेप्ट है, तो हर एक Numerical में हमने जो भी इस क्लास में पढ़े हैं वो एक ना एक कंसेप्ट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जहां से आप जो Viscous damping है उसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को समझ सकते हैं कि जब Numerical वैल्यूज दी हुई हो, क्रिटिकल damping क्या होती है, अंडर damping क्या होती है और ओवर damping क्या होती है। अंडर damping के केस में आपकी डैम्प्ड नेचुरल फ्रिक्वेंसी कैसे बिहेव करती है, क्योंकि बाकी दो केसेस में तो वाइब्रेशन हो ही नहीं रहे ओवर डैम्प्ड और क्रिटिकल डैम्प्ड सिस्टम। एक और Numerical है जो कि काफी पूछा जाता है एग्जाम में, जिसमें Numerical वैल्यूज ना देते हुए डेरिवेटिव फॉर्म में आपसे damping फैक्टर पूछा जाता है। तो आज का Numerical है, a thin plate of area A and weight W is attached to the end of a spring and allowed to oscillate in a viscous fluid as shown in figure. If F1 is the frequency of oscillation of the system in air and F2 is the frequency in liquid, show that, एक रिलेशन हमें शो करना है, वो अभी मैं लिख, ठीक है। तो एयर और लिक्विड दो अलग-अलग जगह पर फ्रीक्वेंसी दी हुई है, ठीक है। तो फिगर में कैसे दिया हुआ है, ठीक है, ये फिगर दिया हुआ है आपका, जहां पर एक स्प्रिंग है और आपका एक डैम्पर है इस टाइप, ठीक है। ये आपका डैम्पर है, ए इसका एरिया है और यहां से ये अंडर द फ्लूइड है, ये इसमें ये कंडीशन दी हुई है, this is fluid, this is the condition. और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है alpha equals to two pi W upon में G into A under root F one square minus F two square. तो ये रिलेशन हमें ड्राइव करना है, Numerical प्रॉब्लम में दिया हुआ है। ये एक थिन प्लेट है एरिया ए की जो कि फ्लूइड में है, ये स्प्रिंग है जिसकी स्टिफनेस आप के स्टिफनेस है, इसका एरिया ए है और बोला गया है कि this is allowed to oscillate in this, ठीक है। साथ में एफ वन जो फ्रीक्वेंसी है F1 जो फ्रीक्वेंसी है वो एयर में दे दी गई है और F2 जो फ्रीक्वेंसी है वो लिक्विड में दे गई, फ्रीक्वेंसी इन लिक्विड। ठीक है, ए एरिया हो गया। ये रिलेशन मुझे ड्राइव करना है, जहां पर मुझे बोला गया है एफ डी जो फोर्स एक्ट कर रहा है वो कर रहा है अल्फा टू इंटू ए वी। ठीक है, ये damping फोर्स मुझे दिया गया है प्रॉब्लम में, damping फोर्स डायरेक्ट ही दे दिया गया है। ठीक है, तो हमें ये रिलेशन ड्राइव करना है, हमें कुछ नहीं, हमें हमेशा स्टार्टिंग से ही लेकर चलना है कि जहां पर मुझे basics जो मैंने फार्मूला ड्राइव किए हैं विच, इसके लिए डैम्ड फ्री वाइब्रेटरी सिस्टम के लिए, हमें उसी पे चलना है और फिर हम एट the end इस चीज को कन्वर्ट कर देंगे अपने रिलेशन में। तो जैसे कि अगर मैं इसके सोल्यूशन की बात करूं तो मुझे एफ डी दिया है damping फोर्स, अगर एफ डी दिया हुआ है जो कि हमें पता है कि damping force is equals to C X dot, ठीक है, damping coefficient into product of damping coefficient into velocity, या F D is directly proportional to velocity. अब हमारे जो प्रॉब्लम में दिया गया F D equals to alpha two A into velocity, तो यहां पर एक्स डॉट क्या हो गया, वेलोसिटी हो गया, तो ये जो बचा हुआ पैरामीटर है ये क्या होगा, ये कांस्टेंट है, that is C. So from this relation, from this relation that is F D equals to alpha two A V, तो इन दोनों को जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें पता चल गया सी की वैल्यू क्या है, अल्फा टू ए, तो सी की वैल्यू क्या हो गई, अल्फा टू ए। ठीक है, चलो मुझे damping कोफिशिएंट तो मिल गया है, तो अभी हमें यहां पर C equals to alpha two A मिल गया है। अब मुझे सेकंड जो चीज दी गई है वो दी गई है तो फ्रीक्वेंसी एफ वन। अगर मैं बात करूं फ्रीक्वेंसी इन एयर, एयर की बात कर रहे हैं और हमें पता है कि जब फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में है तो इसे कन्वर्ट करते हैं ओमेगा अपॉन में टू पाई से। अब जरा समझने की कोशिश कीजिए, अगर ये एक स्प्रिंग और मास सिस्टम है, ये एक स्प्रिंग है और एक ये मास है और इसको मैंने वर्टिकल एक्सिस के अबाउट डिस्टर्ब कर दिया, तो जैसे ही डिस्टर्ब किया ये अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन के about to and fro motion करेगा, उसको मैं बोल रहा हूं फ्री वाइब्रेशन। और जब फ्री वाइब्रेशन होंगे तब जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी से रिप्रेजेंट किए जाएंगे।
अब मैं ये कह रहा हूं कि अगर यहां पर लिक्विड नहीं होता है, ये एक स्प्रिंग मास सिस्टम है, spring mass system free vibration होंगे, फ्रीक्वेंसी कैसी होगी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी। और यहां पर बोला गया है F one is frequency in air, तो मैं इसको रिप्रेजेंट कर सकता हूं ओमेगा एन से। ठीक है, ये बात समझने की बात है। उसने एफ वन दिया गया एयर में, तो ये हमें समझना है कि जब एयर की बात कर रहा है it means वहां पर कोई डैम्पर नहीं लगा है, कोई लिक्विड नहीं है, तो वो क्या होगा, फ्री वाइब्रेशन होगी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी। ठीक है, नाउ जब उसने बोला सेकंड फ्रीक्वेंसी, जो सेकंड फ्रीक्वेंसी की बात कर रहा है वो कर रहा है फ्रीक्वेंसी इन एयर। अगर फ्रीक्वेंसी इन एयर की बात कर रहा है, again that is omega by two pi. अगर फ्रीक्वेंसी इन लिक्विड की बात कर रहा है, इसका मतलब Viscous damping की कंडीशन है, Viscous damping की कंडीशन है जो कि ये करंट कंडीशन है। इस कंडीशन में अगर मैं आपसे बोल रहा हूं एक स्प्रिंग मास सिस्टम में डैम्पर लगा है, तो अब जो वाइब्रेशन एग्जीक्यूट होंगे वो हो जाएंगे Damped Free Vibration, और जो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो कैसी हो जाएगी, डैम्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी। इस बात को समझिए, दोनों का प्रॉब्लम है। एक तो इस पर्टिकुलर केस में फ्री वाइब्रेशन भी यूज किए गए हैं, उन्होंने बोल दिया कि initially it vibrates in air, नहीं एयर में वाइब्रेशन थे, तो हम बोल रहे हैं कि वो फ्री वाइब्रेशन थे, नेचुरल फ्रीक्वेंसी थी। अब बोल रहा है कि हमने यहाँ पर इसको फ्लूइड में वाइब्रेट करवाया, फ्लूइड में वाइब्रेट करवाया, तो जो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी ओमेगा डी। और आपको पता है कि ओमेगा डी को आप क्या लिख सकते हो, ओमेगा डी को लिख सकते हो under root one minus zeta square omega n upon में टू पाई। तो ये जो फॉर्मूला है हमारा ये बन गया इस टाइप में F one and F two. तो अब मैं इन दोनों को डिवाइड कर देता हूं, लेट एफ वन अपॉन में एफ टू। जैसे ही मैंने एफ वन अपॉन में एफ टू किया तो ये क्या हो गया, ओमेगा एन अपॉन में टू पाई, और नीचे क्या हो जाएगा आपका, नीचे हो जाएगा under root one minus zeta square omega n upon में टू पाई। ठीक है, तो ये टू पाई टू पाई चले गए, ओमेगा एन ओमेगा एन से चला गया, तो क्या बचा मेरा, एफ वन अपॉन में F two will be equals to one upon में under root one minus zeta square. बात भी सही है। अगर मैं आपसे बोलूं इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में कि एक ही प्रॉब्लम को पहले मैंने जो स्प्रिंग मास सिस्टम है उसे एयर में करा, अब मैं उसमें डैम्पर लगा रहा हूं, तो इन दोनों के बीच की फ्रीक्वेंसी को अगर मैं रिलेटिवली काउंट करने की कोशिश करूं with respect to free vibration, अगर कोई डैम्ड वाइब्रेटरी सिस्टम का प्रॉब्लम है और उसे मैं कंपेयर करूं फ्री वाइब्रेशन के केस में, तो वो जो रिलेटिव कंपैरिजन है उसके लिए जीटा ही तो रिस्पॉन्सिबल है। वहीं पर ये देखो इस पर्टिकुलर रीजन में जीटा, अगर जीटा की वैल्यू है ही नहीं मतलब जीटा नहीं है यानी जीरो है, कोई भी डैम्पर नहीं है। अगर जीटा की वैल्यू जीरो है तो one minus zero is one, one upon में one one, F one equals to F two, दोनों फ्रिक्वेंसी बराबर हो जाएगी। इसीलिए रिलेटिव कंपैरिजन के लिए जीटा इज रिस्पॉन्सिबल, ये हमने देख भी लिया, ठीक है। नाउ एफ वन अपॉन में एफ टू की वैल्यू निकल गई, तो यहां से मैं क्या करूं कि इसको जीटा के टर्म में निकाल लेता हूं, ठीक है। जीटा के टर्म में निकालने के लिए taking both side square, taking both side square, तो जब दोनों तरफ स्क्वायर किया तो क्या हो गया, एफ वन अपॉन में एफ टू का होल स्क्वायर इक्वल्स टू ये हो गया ऊपर वन और नीचे क्या हो गया वन माइनस जीटा स्क्वायर, ठीक है। Now one minus zeta square को इधर ले गया और इसको इधर लेके आ गया, ठीक है, इसको यहां पर ले गया और इसको यहां ले आया, तो क्या हो गया one minus zeta square equals to one upon में एफ वन अपॉन में एफ टू का होल स्क्वायर, ये ऊपर चला जाएगा तो one minus zeta square is equals to F two square upon में एफ वन स्क्वायर, ठीक है। ये आपका जीटा स्क्वायर आ गया और इसको जीटा को उधर ले गए, इसको इधर लेके आ गए, तो zeta square equals to one minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर, इसका एलसीएम ले लिया तो zeta square equals to F one square minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से हमें जीटा स्क्वायर की वैल्यू मिल गई। अब मैं क्या करूं, इस जीटा स्क्वायर को कन्वर्ट कर लेता हूं अब हमारे पैरामीटर में, क्योंकि मेरे पास सी की वैल्यू है और मुझे सीसी की वैल्यू पता है। जैसे जीटा की जगह मैं लिख देता हूं सी अपॉन में सीसी का whole square that is equals to one minus F one square F two square upon में एफ वन स्क्वायर, ठीक है। सी की वैल्यू मेरे पास है that is alpha two A, और सीसी आपको पता है two under root K into M, ठीक है, का whole square equals to F one square minus F two square upon में एफ वन। ये बात समझ में आई, हमें जीटा के फार्मूले भी पता है, ठीक है, तीनों फार्मूले, और हमें ओमेगा एन का फार्मूला भी पता है, that is under root K. यहां से क्योंकि मेरे रिलेशन में अल्फा आने वाला है तो मैं क्या करूं, इसको अल्फा के टर्म में ले लूं, बाकी सारी टर्म्स को उधर लेके चला जाए। जब मैंने इसका स्क्वायर किया, ये टू से टू चला गया, यहां क्या बचा, alpha square ए स्क्वायर अपॉन में K into M that is equals to F one square minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर। अब जैसे ये alpha square A square upon में K M equals to F one square minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर। तो अब हम ऐसा करते हैं, अल्फा उधर स्क्वायर रूट लेते हैं, तो ये क्या हो गया, ये पहले के बाय एम को इसको इधर लेके चले जाओ, तो ऊपर हो गया के इंटू एम अपॉन में A square into F one square minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर। यहां से इसको इधर लेकर चले गए। अब मैं दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लूं इसका, तो ये हो जाएगा alpha equals to under root K M upon में ये अंडर रूट ए स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा ए, और यहां से अंडर रूट व F one square minus F two square upon में एफ वन स्क्वायर। सो हमारा जो रिलेशन है अल्फा ये इस टर्म में आ गया। अब इसको जो हमारा डिजायर्ड रिलेशन था उसके टर्म में हम इसको कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो हम ऐसा करें, यहां से एफ वन भी बाहर निकाल लें, तो क्या बचेगा alpha under root K M upon में ये बाहर निकला तो A into F one under root F one square minus F two square. तो ये रिलेशन आ गया। अब मास को मैं कन्वर्ट कर देता हूं, या फिर पहले इसको ऐसा करता हूं अंडर रूट के बाय एम के टर्म में, अंडर रूट के बाय एम अगर मुझे मिल गया तो दैट इज ओमेगा, फ्रीक्वेंसी हो जाएगी मेरी ओमेगा एन, ठीक। तो अल्फा इज इक्वल्स टू, अगर ये अंडर रूट एम है तो मैं इसमें ऐसा कर सकता हूं कि जैसे अंडर रूट के एम है तो इसमें अंडर रूट एम और अंडर रूट एम का प्रोडक्ट डिवाइड करूंगा तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये अंडर रूट एम से जब ये अंडर रूट एम इसके अंदर गया तो ये क्या हो जाएगा एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर और नीचे क्या बचेगा under root M, M square बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा एम हो जाएगा। तो ये हो जाएगा under root K by M into M upon में ए इंटू एफ वन और F one square minus F two square, ठीक है। यहां तक हम पहुंच चुके हैं। अब इसके बाद जब अपन आगे बढ़ रहे हैं तो ठीक है, इसको के बाय एम को अभी मैं ओमेगा एन नहीं लिख रहा हूं जो कि मेरा नेचुरल फ्रिक्वेंसी होता है। इस केस में एफ वन के टर्म में दिया था, एफ टू के टर्म में दिया था, तो मैं इसको ओमेगा लेकर चल रहा हूं। तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, alpha equals to under root K by M को क्या लिख रहा हूं ओमेगा, और ये हो गया एम अपॉन में ए इंटू ओमेगा अपॉन में F one square root F one square minus F two square, ठीक है। नाउ मास, मास को मैं क्या लिख सकता हूं, आपको भी पता ही है कि mass that is weight equals to mass into gravity. ठीक है, क्योंकि एक स्प्रिंग, एक स्प्रिंग और मास से ये कंडीशन है, जैसे ही ये मास डाउनवर्ड एक्ट करेगा तो that is equals to M G, mass into acceleration due to gravity. तो मैं m को लिख सकता हूं W अपॉन में g, तो W अपॉन में g मैं यहां लेकर गया तो alpha is equals to W upon में A into G into omega upon में F one under root F one square minus F two square. ठीक है, नाउ मैं इस एफ वन को कन्वर्ट कर देता हूं। एफ वन को कैसे कन्वर्ट कर दूं, जो कि अभी अपन ने फॉर्मूला देखा था इसका, W अपॉन में A into G that is omega, F one that is frequency in air. अगर फ्रीक्वेंसी इन एयर है तो इसको मैं क्या लिखूं, ओमेगा अपॉन में two pi under root one F one square minus F two square. ये ओमेगा ओमेगा कैंसिल हो गया, टू पाई ऊपर चला गया, तो alpha equals to two pi omega A into G, two pi W, capital W है, इसमें कंफ्यूज ना हो, एक चल रहा है कैपिटल डब्ल्यू, एक चल रहा है omega, under root F one square minus F two square. तो यही मेरा रिक्वायर्ड रिजल्ट जो मेरा कन्वर्ट हो गया है वो यही है। इसको और सिंप्लीफाइड जो कि मुझे गिवन क्वेश्चन में दिया गया था, टू पाई डब्ल्यू अपॉन में G into A under root F one square minus F two square. तो ये वाला जो कंडीशन थी ये अचीव हो गई। कुछ नहीं किया था, बस इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में उन्होंने दोनों कंडीशन दे दी थी कि अगर डैम्पर नहीं है that is free vibration natural frequency, अगर डैम्पर है मतलब अगर Viscous सिस्टम है यानी लिक्विड में अगर वो वाइब्रेट कर रहा है तो damped natural frequency and damped free vibration. So this is the final relation जो कि एक डेरिवेशन के टर्म में था, and this is all about the numericals of viscous damping. Thank you.